नमस्कार मैं हूँ वरुन कुमार और आप देख रहे हैं पर्सनल फाइनेंस का खास बुलिट इन मनी टाइम जिसे अब आप मनी नाइन के एप पर भी देख सकते हैं इस खाशो में आपको मिलेगी हर वो खबर जिसका आपकी जेब से है सीधा सरुकारा और आज की पहली खबर है छोटे बचत करताओं से जुड़ी हुई छोटे बचत करताओं के फायदे की कम दिन में मिलेगा अब ज्यादा रिटर्न आईडी बी आई बैंक ने सीमित अवधी के लिए एक स्पेशल फिक्स डिपोजिट स्कीम जिसका नाम अमरित महुतसव एफडी है उसको लॉंच किया है इस एफडी की मेचॉरिटी अवधी 500 दिन की है इस पर बैक 6.70 फीजदी और नॉन कैलेबल डिपोजिट पर 6.20 फीजदी का ब्याज मिलेगा कैलेबल डिपोजिट का मतलब ऐसे जमा से है जिसे मेचॉरिटी डेट से पहले विड्रॉ किया जा सकता है जबकि नॉन कैलेबल डिपोजिट मेचॉरिटी डेट से पहले पैसा नहीं निकाला जा सकता बैंक बचत खाते में जमा रकम से कमाई होगी क्योंकि इस बैंक ने इंट्रेस्ट रेट को बढ़ा दिया है प्राइवेट सेक्टर के DCB बैंक ने बचत खाते में एक लाख रुपे से कम की जमाँ पर 2.25 फीस्दी बैंक ब्याज देगा 1,02,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00 जमापर बैंक 7 फीजदी की ब्याज की पेशकर्श कर रहा है FD वालों के लिए आ गए हैं 6 दिन 8 फीजदी ब्याज दे रहा है ये Small Finance Bank ब्याज दरे बढ़ाने की दोड में Fincare Small Finance Bank भी शामिल हो गया है बैंक ने FD पर Interest Rate बढ़ाने की गोशना की है ये बैंक DICGC से Insured है मतलब किसी भी कारण से अगर बैंक बंद होता है तब भी ग्रहकों का पैसा नहीं डूबेगा बैंक के मुताबिक 1000 दिन की FD पर सामान जनता को अब 7.5 फीजदी और Senior Citizen को 8 फीजदी ब्याज की पेशकर्श की जा रही है शेर निवेशक रहे साथान NSE ने सुनिशित रिटर्न की योजनाओं के लेकर आगहा किया है देश के प्रमुक शेर बाजार नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ने निवेशकों को रियल ट्रेडर और ग्रो स्टॉक जैसी इकाईयों की सुनिशित रिटर्न योजनाओं के प्रति आगहा किया है एक्सचेंज ने बताया कि ये इकाईया NSE के पास ना तो सदस्य के रूप में रेजिस्टर्ड हैं और ना ही किसी रिजिस्टर्ड मेंबर की ओर से अधिकरत विवेक्ति हैं NSE का ये बयान तब आया है जब उसे पता चला है के टेलिग्राम चैनल और वाट्सेप के माध्यम से परीचालन करने वाली रियल ट्रेडर और ग्रो स्टॉक जैसी इकाईया रिटर्न की गारंटी का दावा करते हुए योजनाओं की पेशकश कर रही है महंगाई में आ रही है कमी RBI अब क्या कदम उठाएगा चलिए जानते हैं भारते रिजर्ब बैंक की मौदरिक नीती समीती आगे नीतिगदर में बढ़ोतरी की रफतार को कम कर सकती है डाइचे बैंक का नुमान है कि RBI सितंबर की मौदरिक समिक्षा में रैपो रेट में चोथाई फीजदी की बढ़ोतरी कर सकता है केंद्रिया बैंक इस साल मई से रैपो रेट में 1.4 शूनने फीजदी की बढ़ोतरी कर चुका है महंगाई अभी भी रिजर्ब बैंक के 6 फीजदी के संतूश जनक स्तर से उपर बनी हुई है जिसके कारण केंद्रिया बैंक ने नीतिगत दरों में 3 बार 1.4 शूनने फीजदी की बढ़ोतरी की है यहां से रिजर्ब बैंक ब्याजदरों की बढ़ने की रफ्तार को अब कम करेगा वहन मालिकों को सरकार ने दी बड़ी राहत BS6 स्टेंडर्ड वहनों में लगा सकेंगे CNG और LPG किट सरकार ने भारत स्टेज 6 यानी BS6 उतसरजन मानक वाले पेट्रोल और डीजल वहनों में CNG और LPG किट लगाने की अनुमती दे दी है अभी तक ऐसे बदलाव की अनुमती केवल BS4 उतसरजन मानदंड वाले वहनों के लिए थी सडक परिवहन एमम राजमार्ग मंत्राले ने BS6 पेट्रोल वहनों में CNG और LPG किट लगाने और साड़े तीन टन से कम डीजल इंजनों को CNG LPG इंजन से बदलने की अधिसूचना जारी की है अधिसूचना रेट्रो फिट्मेंट के लिए अनुमोदन आवशक्ताओं को निर्धारित करती है CNG एक परियावरन अनुकूल इंधन है और पेट्रोल और डीजल इंजन की तुलना में कार्बन मानोकसाइड, हाइडरो कार्बन और धूए आदी के उत्सरजन का इस्तर इसमें कम होता है दिल्ली में प्रति एक 15 रहे इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए होगा एक चार्जिंग स्टेशन 2024 तक बनकर तयार हो जाएगा इंफरस्ट्रक्शर दिली सरकार ने साल 2024 तक हर एक पंद्र है इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए एक सर्वजनिक चार्जिंग स्टेशन उप्तलब्द कराने की कार्रय योजना बनाई है इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए नई नीती के तहट सरकार बैटरी स्वैपिंग सुविधा का संचालन करने वालों को प्रोथसाहन भी देगी नहीं करना पड़े बैटरियों की लागत आमतौर पर कुल ईवी लागत का 40 से 50 फीस्दी होती है और ये ईवी यूजर्स को बैटरी खराब होने के जोखिम से भी बचाती है दिल्ली सरकार का लक्षए 2024 तक परती एक 15 ईवी के लिए एक चार्जिंग स्टेशन परदान करना है लगजरी कार खरीदना महगा हो जाएगा ओडी ने कर दिया है कीमते बढ़ाने का ऐलान जर्मनी की लगजरी कार निर्माता ओडी ने कहा के वो अगले महीने अपने सभी मॉडल्स की कीमत में करीब धाई फीजदी तक की बढ़ोतरी करेगी कपनी ने कहा के कच्चे माल और आपूर्ती श्रंखला की लागत बढ़ने के चलते उसने ये फैसला किया है बढ़ी हुई कीमतें 20 सितंबर से प्रभावी होंगी ओडी इंडिया पेट्रोल मॉडल A4, A6, A8, L, Q5, Q7, Q8, S5 स्पोर्ट्स बैक और RS5 स्पोर्ट्बैक और RS Q8 की बिक्री करती है कमपनी e-tron ब्रेंड के तहत इलेक्ट्रिक वाहनों को भी बेचती है जल्द लॉंच होगा महिंद्रा XUV300 का फेसलिफ्ट वर्जन फेस्टिव सीजन में आ जाएगा बाजार में घरेलू अर्टो कमपनी महिंद्रा एंड महिंद्रा ने अपनी कॉम्पैक्ट SUV जिसका नाम है XUV300 उसके फेसलिफ्ट वर्जन का एक तीजर जारी किया है कमपनी का दावा है के अपडेटिड वर्जन ये शूनने से 100 किलोमेटर प्रति घंटे की रफतार केवल साड़े 5 सेकिंड में पकड़ लेगा नए मॉडल के फेस्टिव सीजन के दौरान बाजार में आने की उम्मीद है XUV300 के नए मॉडल में महिंद्रा का नया लोगो होगा हलाकि इसके डिजाइन में कोई बड़ा बदलाव नहीं होगा ऐसी संभावना है फेसलिफ्ट वर्जन में मामूली कॉस्मेटिक बदलाव होने की उम्मीद है चलिए अब नजर डालते हैं IPO अपडेट्स पर देखते हैं क्या कुछ चल रहा है IPOs की दुनिया में एरपोर्ट सर्विस से जुड़ा एग्रिगेटर प्लेटफॉर्म Dreamfox Services Limited का IPO बुधवार को खुलेगा IPO के लिए मूल ला दाइरा 308 से 326 रुपे प्रती शेर तै किया गया है Dreamfox के IPO के लिए एंकर निवेश को के लिए बोली 23 अगस्त को खुलेगी निवेश अकनुन नेतम 46 एक्विटी शेरों के लिए बोली लगा सकते हैं राकेश जुनजुनवाला की Rare Enterprises के निवेश वाली IKS Health भी IPO लेकर आएगी कमपनी ने कहा कि वो अगले महिने सेबी के पास ड्राफ्ट पेपर फाइल करेगी IKS Health की जनवरी 2023 में IPO लाने की योजना है कमपनी अपनी 15 फीजदी हिस्सेदारी बेच कर 26 करोण रुपे जुटाना चाहती है IKS Health में Rare Enterprises की करीब 54 फीजदी हिस्सेदारी है तो ये थी आज की तमाम बड़ी खबरे अगर आपका भी कोई सवाल है परसनल फाइनस से जुड़ा हुआ और हाँ परसनल फाइनस की ऐसी ही बड़ी खबरों के लिए जरूर डाउनलोड कर लें Money9 का एप और चलते चलते देखिए हमारा ये खास इन्फोग्राफिक ilipp आ के लेखिए मया ख़कर घसे हुआlichen चालते प्रेंस झाल झाल